दोस्तों जो कल दिल्ली वाला टेस्ट हुआ था उसमें किन किन स्टूडेंट ने टॉप किया है वो पहले देख लेते हैं, उसके बाद आज की क्लास हम शुरू करेंगे। तो देखो यहाँ पर जो पहली रैंक आई थी उसमें आप, आपको पता है रोज़ ये जो तीन चार स्टूडेंट है इन्हीं का नाम देख रहे होंगे। तो दोस्तों आप भी कोशिश करिए, अच्छे से पढ़िए और उसके बाद यहाँ पर जो आपका टेस्ट हो रहा है उसमें अपनी रैंक लेकर आइए। तो यहाँ पर जो पहली रैंक आई है वो आई है हर्षित की। इन्होंने दोस्तों पंद्रह में से पंद्रह क्वेश्चन राइट किए हैं। उसके बाद दूसरी जो रैंक आई है वो सुमित्रा या सौमित्र की आई है, जिन्होंने चौदह प्रश्न सही किए हैं। और उसके बाद जो थर्ड रैंक आई है वो आई है दोस्तों कैलाश नाथ की, जिन्होंने तेरह नंबर प्राप्त किए हैं पंद्रह में से, ठीक है। तो ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक लाने वाले स्टूडेंट थे। और आप सभी को पता है आज संडे है तो आज मेगा टेस्ट हमारा चल रहा है, जो कि आज रात तक चलेगा, मतलब चलेगा तो वो हमेशा ही, लेकिन रैंक आज रात तक जो भी टेस्ट देंगे उनकी ही देखी जाएगी, ठीक है। तो वो फिर कल का जो वीडियो आएगा उसमें बता दूंगा कि किन किन स्टूडेंट ने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड रैंक प्राप्त किए हैं और फिर फर्स्ट रैंक जो भी प्राप्त करेगा उसको आपको पता है अपनी तरफ से इनाम भी दिया जाएगा, ठीक है। तो आप सभी भी टेस्ट वगैरह ज़रूर दें ताकि आप भी अपना जो नाम है वो स्टेट टॉपर वाली लिस्ट में ला सके। अब चलिए आज की जो इम्पोर्टेंट वीडियो है उसको स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ से अपने को पढ़ना था। देखो पहला प्रश्न आपके सामने है। पहला प्रश्न क्या कह रहा है? पहला प्रश्न कह रहा है कि गांधी जी ने तमिल भाषा सीखने की कोशिश कहाँ पर की थी? दोस्तों ये बहुत ही मतलब ना इसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता, वैसा प्रश्न है। तो तमिल भाषा सीखने की दोस्तों इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में जब ये जेल में थे वहाँ पर इन्होंने तमिल भाषा सीखने का प्रयास किया था। याद रखना जेल में किया था, कहाँ की में? दक्षिण अफ्रीका। गांधी जी ने उर्दू कहाँ पर सीखी थी? तो ये सीखी थी यरवदा जेल में। देखो दोनों ही प्रश्न मिलते जुलते हैं तो दोनों ही आपको याद करना है। के, कैसे भाई तमिल तो सीखी थी दोस्तों, मतलब कोशिश की थी वहाँ पर दक्षिण अफ्रीका में, और जो उर्दू है ये यरवदा जेल में सीखने की कोशिश की थी, ठीक है। यरवदा जेल में तो उर्दू और तमिल भाषा साउथ अफ्रीका में। कोलकाता की कौन सी नदी के, मतलब कोलकाता कौन सी नदी के किनारे है? हुगली नदी के किनारे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और जीके का क्वेश्चन बनता है बहुत अच्छा, कई बार पूछा जा चुका है। तो कोलकाता कौन सी नदी के किनारे हैं? हुगली नदी के किनारे। गांधी जी ने हरी पुस्तिका कहाँ पर लिखी थी? हरी पुस्तिका दोस्तों आपको पता है इन्होंने लिखी थी, तो ये कहाँ पर लिखी थी? राजकोट में लिखी थी, ठीक है। हरी पुस्तिका कहाँ पर लिखी थी? राजकोट में लिखी थी। हरी पुस्तिका का सबसे पहले लेख किस पत्रिका में निकला था? पायोनियर में। अब देखो ये एक और नई पत्रिका है पायोनियर। पायोनियर आज भी एक ब्रांड है, आपने बहुत सुना होगा। तो जो हरी पुस्तिका है ये सबसे पहले, पहली बात तो याद रखनी है ये गांधी जी ने लिखी थी राजकोट में। दूसरा आपको याद रखना है कि ये पहली कौन सी पत्रिका में ये छपी थी, तो याद रखना पायोनियर एक पत्रिका आती थी पहले, उसमें ये छपी थी। प्लेग बीमारी के समय हवेली की स्थिति क्या थी? हवेली हमने पढ़ा था कौन था, हवेली किसको कहते थे? हवेली दोस्तों जो वैष्णव मंदिर होते थे उनको कहते थे, ठीक है। तो कैसी स्थिति जब प्लेग की बीमारी फैली थी तो वो दोस्तों बिल्कुल गंदी सी वो उसकी स्थिति हो गई थी ना, यानी कि साफ सफाई नहीं हो रही थी।
जब गांधी जी नटाल में किसी सभा में जाते थे तो कौन सा गीत गाया जाता था? याद रखना गॉड सेव द किंग, है ना। कौन सा गीत गाया जाता था उनके बच्चों के द्वारा? गॉड सेव द किंग. कब? जब आजकल आजकल हम भी जैसे कुछ कार्यक्रम वगैरह करते हैं, मतलब अपने स्कूल के इनके, तो उनमें राष्ट्रगान गाते हैं, तो वो वो भी क्या गाते थे वहाँ पर? गॉड सेव द किंग, ऐसा कुछ गीत था उनका, उसको गाते थे। गांधी जी को फिरोज शाह मेहता से मिलने के लिए किसने कहा था? दोस्तों यमजी रानाडे और बदरुद्दीन तैयब जी ने कहा था। ये दो दो व्यक्ति हैं, आपको बताएं मैंने इसके बारे में पहले भी बताया था कि फिरोज शाह मेहता उस समय के बहुत बड़े वकील थे, बहुत बड़े राजनीतिज्ञ थे और यही गांधी जी के पहले आइडियल भी थे, हमने पढ़ा था। तो इनसे मिलने को गांधी जी से किसने कहा था? एम जी रानाडे और बदरुद्दीन तैयब जी ने कहा था कि पहले आप अगर राजनीति में आ रहे हो ना तो इनसे मिल लो, ताकि आपको ये कुछ मतलब एक्सपीरियंस इनका शेयर कर सकें आपके साथ और आप फिर अच्छे से राजनीति में आ सको। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर गोपाल कृष्ण गोखले गलती से भी मत कर देना। गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा था कि आप पहले एक वर्ष के लिए भारत में भ्रमण कर लो, है ना, तो इनको जरूर आप याद रखें। अगला प्रश्न देखिए, सत्य के साथ मेरे प्रयोग पुस्तक में मुंबई का बेताज बादशाह, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मुंबई का बेताज बादशाह किसे कहते थे? ये कहते थे अपने फिरोज शाह मेहता को, है ना। किसमें? ये इस किताब में कहा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फिरोज शाह मेहता का राइट हैंड कौन था? वाच्छा। क्या नाम था दोस्तों? वाच्छा एक व्यक्ति था जो इनका दाहिना हाथ कहा जाता था, यानी कि एक तरीके से इनका बहुत ही ज़्यादा विश्वसनीय ये व्यक्ति था वाच्छा, है ना। फिरोज शाह मेहता का राइट हैंड कौन था? वाच्छा। गांधी फिरोज शाह मेहता से कहाँ पर मिले थे? तो याद रखना बम्बई में मिले थे। आपको पता है ऐसे प्रश्न कई सारे आ चुके हैं कि किस व्यक्ति से कहाँ पर मिले थे, तो याद रखना फिरोज शाह मेहता से बम्बई में। गोपाल कृष्ण गोखले, ये तो इनकी पहले ही मुलाकात हो गई थी, लेकिन कहाँ पर मिले थे? आपने पढ़ा था क्या इसको, गोपाल कृष्ण गोखले वाले को? आई थिंक पढ़ा होगा पुणे में, लेकिन जो बाल गंगाधर तिलक है उनसे पुणे में, और जो अपने महादेव देसाई हैं उनसे कहाँ पर मिले थे? उनसे कलकत्ता में। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद से चंपारण बिहार में, है ना। तो ऐसे कई सारे प्रश्न हम देख चुके हैं, और स्वामी विवेकानंद से वाराणसी में, तो याद कर लेना आप, है ना। बाकी अगला देखते हैं हम, गांधी जी गोपाल कृष्ण गोखले से, अच्छा यही आ गया गोपाल कृष्ण गोखले फर्ग्यूसन कॉलेज में। देखो अभी हम जिसकी बात कर रहे थे, सच में मैंने इसको नीचे देखा भी नहीं, है ना। तो गोपाल कृष्ण गोखले से कहाँ पर मिले थे? फर्ग्यूसन कॉलेज में। कहाँ पर मिले थे? फर्ग्यूसन कॉलेज में मिले थे। फिरोज शाह मेहता से बम्बई में मिले थे, और फर्ग्यूसन कॉलेज में किनसे मिले थे? इनके जो राजनीतिक गुरु थे उनसे। अब देखो दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है कि किन व्यक्तियों को ये क्या-क्या संज्ञा दी गई है, है ना, क्या-क्या उपाधियाँ एक तरीके से दी गई है। तो फिरोज शाह मेहता को दोस्तों हिमालय मानते थे ये, लोकमान्य तिलक को समुद्र की उपाधि दी गई है, और गोपाल कृष्ण गोखले को गंगा की उपाधि दी गई है। आपको अभी इनमें नहीं जाना कि क्यों दी गई है, इनकी जो बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी उसमें डिटेल से बताया है, है ना। ये इनकी उपाधियाँ देने के पीछे रीज़न है, है ना, जिससे हिमालय बहुत कठोर होता है, समुद्र थोड़ा सा खारा वगैरह होता है और गंगा का पानी हम यूज़ कर सकते हैं, तो उसी तरीके से इनको किया गया है। लेकिन अभी के लिए देख लो आप, तो सिर्फ ये याद कर लो कि फिरोज शाह मेहता को हिमालय की उपाधि दी गई है, लोकमान्य तिलक को समुद्र की उपाधि उपाधि दी गई है, है ना, और गोखले को, आप गद से तो ग याद कर ही लोगे, गोखले गंगा गोखले गंगा हो जाएगा। लोकमान्य तिलक को समुद्र की उपाधि दी गई है और फिरोज शाह मेहता को, फिरोज शाह मेहता को जो है यहाँ पर दी गई है हिमालय की उपाधि। कैसे भी करके याद कर लेना, लेकिन कर लेना आप, ठीक है। एक तो हो ही गया, बाकी दो को आप अपने हिसाब से कर लोगे। पिछले साल बताया था मैंने कुछ, यार भूल गया मैं। अगला देखिए, बाल गंगाधर तिलक ने गांधी जी को कौन से किन से मिलने की सलाह दी थी? तो देखो बाल गंगाधर तिलक ने इनसे कहा था कि रामकृष्ण भंडारकर से मिलिए आप। किन से मिलिए? रामकृष्ण भंडारकर से। मद्रास स्टैंडर्ड के संपादक कौन से? ये एक पत्रिका थी, इसके संपादक थे जी परमेश्वरन। कौन थे दोस्तों? जी परमेश्वरन इसके संपादक थे। बंगाल के देव किसे कहा गया है? Surendra Nath Banerjee, very very important है और पिछली बार एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। बंगाल के देव किन्हें कहा गया है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी को बंगाल के देव के नाम से जाना जाता है। बंगाल के देव किन्हें कहते हैं? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और दोस्तों जो आज टेस्ट चल रहा है, मेगा टेस्ट, उसमें मैंने कुछ मतलब कंफ्यूज करने वाले प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंक्लूड किए हैं ताकि बच्चे उसमें अच्छे से सीखें कि हाँ ये गलतियाँ हमें वहाँ नहीं करनी। तो देखना, मुझे पूरा विश्वास है कि कोई भी सौ में से सौ नंबर नहीं ला पाएगा, ये मुझे पूरा विश्वास है। ये तो कल ही पता चल जाएगा जब वीडियो आएगा कि देखते हैं किसके सौ में से सौ आते हैं। तो आप जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया है वो भी दोस्तों वो जो टेस्ट है उनको ज़रूर दें ताकि आपके अच्छे से तैयारी हो सके। उसके लिए करना कुछ नहीं है, ये आपको इंस्टॉल करना है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उसके बाद पचास रुपये वाला कोर्स आएगा जिसमें गांधी जी का फोटो दिखेगा, तो वो आपको ज्वाइन करना है। और अगर आप में दम है तो वो संडे के दिन एक टेस्ट होगा जिसमें आप फर्स्ट रैंक लाकर बता दीजिए, आपके पचास रुपये आपको वापस मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, तो याद कर लेना, जो बंगाल के देव है वो किन्हें कहते हैं? सुरेंद्र नाथ बनर्जी को। अगला प्रश्न देखिए, दादा अब्दुल्ला कौन ने कौन सा स्ट्रीमर खरीदा था? कुरलैंड। क्या दोस्तों? कुरलैंड स्ट्रीमर खरीदा था। कुरलैंड स्ट्रीमर के साथ में एक और स्टीमर आ रहा था, सॉरी जा रहा था, तो उसका नाम बताइए क्या था? नादरी। स्टीमर का क्या नाम था? नादरी। अगला प्रश्न देखिए, जब गांधी जी को रुस्तम जी के घर पर लोगों ने घेर लिया, उस समय गांधी जी को किसने बचाया था? तो सुपरिंटेंडेंट सुपरिंटेंडेंट अलेक्जेंडर, ये वहाँ का एसआई समझ लो, जैसे आज हमारे एसआई होता है थानाधिकारी, वैसे ही ये वहाँ का, दक्षिण अफ्रीका की बात चल रही है, थानाधिकारी था। तो हुआ क्या था, गांधी जी का बहुत सारे लोग विरोध कर रहे थे, इनको वहाँ पर है ना, मतलब विरोध कर रहे थे, इनको वहाँ पर रुकने नहीं दे रहे थे। ये जब वहाँ से यहाँ से गए थे भारत में तो कुछ ऐसा मामला हो गया था कि आपने जो है वहाँ पर जाकर, भारत में जाकर हमारी बुराई की है दक्षिण अफ्रीका वालों की, तो इसलिए वहाँ पर इनका विरोध किया गया। तो फिर ये इनके घर में रुके रुस्तम जी के, लेकिन भाई साहब इनके घर को भी घेर लिया, तो फिर ये पुलिस अधिकारी इनको बचाकर ले गए थे। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी का कौन सा बेटा भारत में शिक्षा ग्रहण करने के लिए रह गया था? तो याद रखना हरिलाल। और फिर इसी हरिलाल ने अपना रंग बदल लिया था, आपको याद आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी ने ब्रह्मचर्य का व्रत, देखो अब ये क्वेश्चन बदल दिया, अभी अब हमसे ये सन नहीं पूछ रहा, अठारह उन्नीस सौ छः, सॉरी उन्नीस सौ छः में तो इन्होंने पालन करना शुरू कर दिया था कि अब मैं ब्रह्मचर्य रहूँगा, लेकिन ये व्रत कहाँ पर लिया था? तो याद रखना दोस्तों फिनिक्स में। आपको बताएं 1904 में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी, तो उसी समय दो साल बाद मतलब ब्रह्मचर्य का व्रत पालन करने का इन्होंने निश्चय किया था। गांधी जी ने केवल वन पक्व फलों का आहार कितने सालों तक किया था? केवल फलों का ही इन्होंने भोजन किया था, तो वो छः साल तक, मतलब इन्होंने शायद अन्न वगैरह ग्रहण नहीं किया होगा, है ना। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी के अनुसार ब्रह्मचर्य के पालन के लिए अनिवार्य अंग क्या हैं? उपवास क्या है दोस्तों? गांधी जी मानते हैं कि अगर आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है तो आप क्या कीजिए, उपवास कीजिए। गांधी जी ने ब्रह्मचर्य का अर्थ क्या बताया है? ये थोड़ा से डीप में क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन सभी याद करना इंपॉर्टेंट है। ब्रह्मचर्य का अर्थ क्या बताया है इन्होंने कि मन और वचन से समस्त इंद्रियों पर कंट्रोल रखना, संयम रखना। मन और वचन से अपनी जो इंद्रियां हैं उन पर कंट्रोल रखना ही क्या बताया है, ब्रह्मचर्य का अर्थ इन्होंने बताया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसे प्रश्न देखना पूछे जाएंगे आपसे, है ना। गांधी जी के पास एम जी रानाडे की क्या वस्तु थी जिसे वो काफ़ी संभाल कर रखते थे? तो वो था दोस्तों दुपट्टा। एम जी रानाडे भी उस समय महान हस्ती थे, इनका दुपट्टा इनके पास था जिनको गांधी जी बहुत ही ज़्यादा संभाल कर रखते थे। अगला प्रश्न देखिए, 1901 में जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आ रहे थे उस समय एक रात मॉरिशस के गवर्नर के घर में इन्होंने बिताया था, तो बताइए उस गवर्नर का क्या नाम था? तो याद रखना दोस्तों चार्ल्स ब्रूस, उसका क्या नाम था? चार्ल्स ब्रूस उसका नाम था। क्या नाम था? चार्ल्स ब्रूस। वो हुआ क्या है, जैसे ये गांधी जी ये, ये इंडिया है, यहाँ से गांधी जी आ रहे हैं, यहाँ पर मालदीव पड़ गया। मालदीव जब यहाँ आ, आपको बताएं मालदीव तो आज, आज आजकल जो है काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, सुना होगा आपने, करंट में पढ़ा होगा, खैर उसकी बात अलग है। तो जो मालदीव का गवर्नर था, हुआ क्या था, गांधी जी आ रहे थे तो ये गवर्नर यहाँ पर बैठा हुआ था, इसने कहा कि चल ब्रो, क्या कहा कि चल ब्रो आज मेरे घर पर बिता ले, ऐसे कहते हैं ना हम। तो यहाँ पर भी क्या लिखा हुआ है, चार्ल्स ब्रो, चार्ल्स ब्रूस, ये उसका नाम है, मतलब ऐसे याद कर सकते हो, चाल चल ब्रो आज अपने घर पे रुक जा फिर आप निकल जाना, तो याद कर लेना ऐसे करके।
गांधी जी पर सॉरी पहली बार कांग्रेस की सभा में कहाँ पर गए थे और कब गए थे? तो दोस्तों गांधी जी पहली बार कांग्रेस की सभा में गए थे जब ये दक्षिण अफ्रीका से आए थे ना, उसी समय 1901 को कलकत्ता में अधिवेशन हो रहा था, तब गांधी जी पहली बार पहली बार कांग्रेस के अधिवेशन में शामिल हुए थे। जब गांधी जी परिवार, गांधी जी का परिवार कांग्रेस सभा में, सॉरी गांधी जी पहली बार जब कांग्रेस की सभा में गए तो उस समय अध्यक्ष कौन था? तो याद रखना दिनशा एडलजी वाछा। और आपको बताएं हम पढ़ चुके हैं कि ये वाछा भाई साहब ही फिरोज शाह मेहता के राइट हैंड थे। तो ये जो राइट हैंड है ये पहली बार जब कांग्रेस में मतलब ऐसे ही शामिल हुए थे, गए थे वहाँ पर घूमने घूमने मान लो आप तो अपनी कुछ बातें लेकर, अपनी कुछ शर्तें लेकर, शर्तें नहीं मतलब अपनी कुछ जो भी है प्रार्थनाएं लेकर गए थे। तो उस समय अध्यक्ष कौन था? दिनशा एडलजी वाछा। कब की बात है? उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ एक की। बी एच यू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, इसके उद्घाटन में गांधी जी को किसने आमंत्रित किया था? तो मालवीय जी, जो मदन फिर मोहन फिर मालवीय जी, यानी कि ट्रिपल एम भाई साहब ने इनको आमंत्रित किया था कि आइए अपने जो यूनिवर्सिटी है उसका उद्घाटन हो रहा है तो आप भी आइए। बी एच यू हो गया। भारत भूषण के नाम से किन्हें जाना जाता था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इनको जो अपने मालवीय जी हैं दोस्तों, इनको भारत भूषण के नाम से भी जानते हैं। किनके नाम से? भारत भूषण के नाम से। किन्हें जानते हैं? मदन मोहन मालवीय जी को भारत भूषण के नाम से भी जाना जाता है। डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र राय से गांधी जी को किसने मिलाया था? तो गोखले जी ने ही मिलाया था। और आपने आ, अगर आप ट्वेल्थ तक आ गए हो तो I think इनका नाम सुना होगा, डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र रॉय का नाम जरूर सुना होगा। इनसे गांधी जी को किसने मिलाया? इनके पॉलिटिकल जो गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने ही मिलवाया था। गांधी जी ने 1920 के बाद तीसरे दर्जे की यात्रा नहीं की थी, रेल की बात कर रहा है, तो इसके पीछे का क्या कारण था? क्योंकि दोस्तों ये बीमार रहते थे और उसमें आपको बताएं इतनी सुविधाएं नहीं होती हैं, भाड़ा भीड़ रहती है, तो फिर है ना, समझ गए आप, इसीलिए। गांधी जी ने काशी की यात्रा विषय पर व्याख्यान कब सुना था? ये पहली बार एग्जाम हुआ था, उसमें आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो काशी की यात्रा विषय पर इन्होंने व्याख्यान सुना था अठारह सौ इक्यानवे में। कब सुना था दोस्तों? अठारह सौ इक्यानवे में इन्होंने सुना था। अगला प्रश्न है, गो गोखले जी की इच्छा थी कि भाई गांधी जी मुंबई में बस जाएं और सार्वजनिक सेवा में उनका हाथ बटाएं। उस समय सार्वजनिक सेवा का क्या मतलब था? तो राइट आंसर हो जाएगा कांग्रेस की सेवा करना ही उस समय क्या माना जाता था? सार्वजनिक सेवा माना जाता था। गांधी जी काशी दर्शन के बाद किन से मिलने गए थे? श्रीमती एनी बेसेंट से। और हम पढ़ चुके हैं कि श्रीमती एनी बेसेंट से गांधी जी पहली बार कहाँ पर मिले थे? आ, मैडम ब्लावात्स्की के लॉज में, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में भारतीय समाज के अधिकारों के लिए कहाँ पर लड़े थे? ट्रांसवाल में। कहाँ पर लड़े थे दोस्तों? ट्रांसवाल, वहीं पर एक स्थान है, वहाँ पर लड़े थे। गांधी जी के पास अमेरिकन बीमा एजेंट मिलने कहाँ पर आया था? बम्बई में। एक और इनको भाई साहब गांधी जी को फंसा भी लिया था इसने। एक अमेरिकन बीमा एजेंट था जो इनसे बम्बई में मिलने आया था कि आपकी लाइफ, वही लाइफ इंश्योरेंस की बात चल रही है, कहा गांधी जी की आप लाइफ इंश्योरेंस करवा लो। गांधी जी ने करवा लिया, फिर बाद में इनको अच्छे से पता चला, फिर इनको दुख हुआ और फिर इनको जो है इन्होंने फिर वापस कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करवा दिया। अगला देखिए, गांधी जी ने कितने रुपए का बीमा करवाया था? दस हज़ार रुपये का। भाई आज के ज़माने में भी दस हज़ार रुपये बहुत होते हैं, लेकिन उस समय करवाया था लाइफ पूरा कितना करवाया था? दस हज़ार रुपये का इन्होंने लाइफ इंश्योरेंस करवाया था। ठीक है, गांधी जी गीता के श्लोक कब याद करते थे? देखो यहाँ से हमें बहुत अच्छी बात सीखने को मिलती है, मतलब गांधी जी भी कितने पढ़ते थे। गांधी जी गीता के श्लोक कब याद करते थे? जब ये मतलब ब्रश करते थे, तब ये जब ये नहाते थे ना, तब इतना जो है टाइम नहीं था मतलब इनके पास, तो कितना कहाँ से कुछ टाइम निकाल करके ये पढ़ते थे, देख लो। तो हमें भी, हमारे पास इतना कुछ टाइम होता है, इसमें तो हम क्या ही याद करेंगे कुछ, है ना, लेकिन सीखना चाहिए। देख लो भाई साहब, तभी तो हम पढ़ रहे हैं उनको, वरना क्यों पढ़ते। इतनी उन्होंने स्ट्रगल किया, इतना उन्होंने मेहनत की, इतना उन्होंने मतलब पूरा जीवन ही उन्होंने भारत के लिए, भारत के लोगों के लिए दे दिया। अगला प्रश्न देखिए, मेरे लिए तो वो पुस्तक आचार की एक प्रौढ़ मार्गदर्शिका बन गई। ये वाक्य गांधी जी ने किस किताब के लिए कहे थे? तो गीता के लिए कहे थे, और गीता में बहुत ज्ञान भरा है भाई। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी ने ट्रस्टी शब्द का अर्थ कहाँ से सीखा था? तो ये गीता से ही सीखा था। कहाँ से सीखा था? गीता से। ट्रस्टी के पास करोड़ों रुपया के रहते हुए भी उनमें से एक भी पाई उसकी नहीं होती। मुमुक्षु को ऐसा ही बर्ताव करना चाहिए। गांधी जी ने ये कहाँ से सीखा था? गीता से सीखा था। इसका मतलब यही है कि भाई प्रत्येक व्यक्ति को ना ऐसे ही बर्ताव करना चाहिए कि अगर मान लो किसी के पास करोड़ों रुपए हैं तो उसको ऐसा समझना चाहिए गांधी जी के अनुसार कि भाई ये पैसा है ना, ये मेरा नहीं है, है ना, ये दूसरे का है। जैसे ट्रस्टीशिप के पास जो, जो भी ट्रस्टी होता है, है ना, किसी भी ट्रस्ट का कोई ट्रस्टी होता है, उसके पास करोड़ों रुपए होते हैं, लेकिन उसको पता है, पता होता है ना कि भाई ये तो उसके पैसे नहीं है, ये तो लोगों के ही काम आने वाले हैं, है ना। तो वैसे ही लोगों को भी अपने पर्सनल जो होता है ना उनके मामले में समझना चाहिए, ऐसा इनका मानना था। अगला प्रश्न देखिए, मुझे ऐसे प्रश्न आते हैं दोस्तों, है ना, थोड़े से उटपटांग लगेंगे कुछ कथन वाले, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना। मुझे यह दीपक की तरह स्पष्ट दिखाई दिया कि अपरि सॉरी अपरिग्रह बनने में संभावी होने में हेतु का हृदय का परिवर्तन आवश्यक है। गांधी जी ने ये कहाँ से सीखा था? देख लो कितने खतरनाक क्वेश्चन आते हैं, ये भी गीता से ही सीखा था। अमेरिकन बीमा एजेंट के द्वारा लगवाई गई सॉरी करवाई गई बीमा पॉलिसी बंद करने के लिए गांधी जी ने किसे पत्र लिखा? तो रेवाशंकर भाई को लिखा था। इन्होंने कहा कि भाई साहब मैं बहुत पछतावा हो रहा है मुझे, आप तो मेरी जो ये पॉलिसी है ना इसको बंद करवा दो। तो किसको लिखा था? रेवाशंकर भाई को लिखा था। आज तक तो मेरे पास जो बचा मैंने आपको अर्पण किया, अब मेरी आशा छोड़ दीजिए, अब जो बचेगा सो यही हिंदुस्तान समाज के लिए खर्च होगा। गांधी जी ने यह पत्र किसे लिखा था? बड़े भाई को लिखा था। वहाँ से क्या है ना पैसे वगैरह भेजते थे, लेकिन इन्होंने कहा कि भाई साहब अब बहुत हो गया, अब पैसे वैसे नहीं आएंगे, क्योंकि अब जो मेरे देशवासी हैं उनकी सेवा कर रहा हूँ मैं, तो अब आप मेरी तरफ देखना बंद कर दीजिए। ब्रेकफास्ट एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पर हुई थी? मैनचेस्टर में। कहाँ पर हुई थी दोस्तों? मैनचेस्टर में ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। मिट्टी के उपचार के बारे में गांधी जी ने किन, किन की किताब पढ़ी थी? तो दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। मिट्टी के उपचार के बारे में गांधी जी ने जुस्ट व्यक्ति थे एक, उनकी किताब थी रिटर्न टू नेचर। हम पढ़ चुके हैं ना रिटर्न टू नेचर, लेकिन यहाँ पर एक नई चीज़ है, इस किताब के लेखक कौन है? जुस्ट। क्या नाम है दोस्तों? जुस्ट इस किताब के लेखक हैं। किसके? Return to, return to nature किताब के। याद कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिट्टी के उपचार से गांधी जी ने कौन सी बीमारी का इलाज किया था और वो हो भी गया था? तो याद रखना कब्ज। इनको कब्ज हो गई थी या इनके सन को हुई थी, किसी को हुई थी, तो कब्ज की जो बीमारी है वो मिट्टी के उपचार के द्वारा इन्होंने उसका इलाज किया था। गांधी जी के अनुसार शरीर और बुद्धि के लिए आवश्यक पूर्ण पोषक, पोषण किनसे मिल जाता है? तो बादाम आदि के बीजों और अंगूर आदि फलों से। ठीक है, खाया करो भाई। गांधी एशियाई अधिकारियों का बड़ा थाना कहाँ पर था? जोहान्सबर्ग में। कहाँ पर था दोस्तों? एशियाई अधिकारी जो थे उस समय उनका बड़ा थाना जोहान्सबर्ग में था। गांधी जी की आत्मकथा लिखने के लिए किसने प्रेरित किया था गांधी जी को? तो स्वामी आनंद ने और जयराम दास ने। दोनों ही व्यक्तियों का नाम आप याद रखना। और एक और काम आज आपको करना है और वो ये करना है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, है ना। अब मैं देखता हूँ यार रोज़ मतलब अठारह बीस लाइक क्यों आते हैं, देखते तो लगभग दो सौ से भी ज़्यादा स्टूडेंट है, फिर पता नहीं क्यों लाइक नहीं करते यार, कर दिया करो। आगे बढ़ते हैं हम। गांधी जी ने पहली बार कब से टाइपिंग की नौकरी के लिए रखा जिसका कन्यादान भी किया? अच्छा, ये पूछ रहा है दोस्तों, गांधी जी ने पहली बार किसे टाइपिंग की जॉब के लिए रखा था और फिर, फिर जब ये बड़ी हो गई लड़की तो फिर इसकी शादी भी कर दी, इन्होंने ही की थी, कन्यादान इन्होंने ही किया था। तो बताइए वो देखो दो, दो नाम आएंगे आपके। तो पहली बार किन्हें रखा था? मिस डीक को। किसको रखा था दोस्तों? मिस डीक को रखा था। किसको रखा था? मिस डीक को रखा था। इनका इन्होंने कन्यादान किया था। टाइपिंग नहीं आकर इससे भी पूछा जा सकता है कि बताओ गांधी जी ने किसका कन्यादान किया था? मिस डीक का। ठीक है, गांधी जी ने टाइपिंग की जॉब के लिए किसे रखा था? तो एक टीचर भी थी, तो वो थी दोस्तों मिस स्लेसिन। ठीक है, कन्यादान तो किया था मिस डीक का, और भाई साहब अध्यापिका कौन थी फिर इसके बाद में आई थी, मतलब इसका कन्यादान हो गया, शादी करके चली गई है तो, तो फिर टीचर की एक रखी थी जिसका नाम था मिस स्लेसिन। क्या नाम था दोस्तों?
मिस स्लेसिन। और आप अगर याद रखना चाहो तो यहाँ पर आ रहा है डी एन डी और स्लेसिन एन एस। तो पहले डी आएगा तो कन्यादान करके ये तो चली गई, तो है ना, तो डी पहले आ जाएगा ना, मतलब फिर यस आ जाएगा स्लेसिन, ठीक है। बाकी आप अपने हिसाब से भी याद कर सकते हो। मिस स्लेसिन को गांधी जी के पास कौन लेकर आए थे? तो मिस्टर केलनबेक लेकर आए थे। कौन लेकर आए थे? मिस्टर केलनबेक लेकर आया था। ये दक्षिण अफ्रीका के थे। गोपाल कृष्ण गोखले ने दक्ष-, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी का सबसे अच्छा मित्र किसे बताया? गोपाल कृष्ण गोखले उनके गुरु थे गांधी जी के, तो इन्होंने गांधी जी का सबसे अच्छा मित्र दक्षिण अफ्रीका में किसको बताया था? स्लेसिन को बताया था, जो एक अभी हमने पढ़ी थी, टीचर भी थी, ठीक है ना, बहुत ख्याल रखती थी ये, इसीलिए। अगला प्रश्न देखिए, इतनी पवित्रता, त्याग, निर्भयता, कुशलता मैंने बहुत थोड़े लोगों में ही देखी है। गोपाल कृष्ण गोखले ने ये किसके लिए कहा था? तो भाई साहब ये मिस स्लेसिन के लिए ही कहा था। सोचो उस समय गांधी जी कितने अच्छे व्यक्ति होंगे कि इन पर एक तरीके से ये जो मिस स्लेसिन है वो, हाँ, मतलब इनके उ-, मतलब इनका जो है इनकी शिष्य बन गई है ना, इनकी क्या बोलते हैं, हाँ शिष्य बन गई, टीचर, अ, क्या टीचर तो गांधी जी हो गए ना, शिष्य बन गई, इन पर इतनी ये हो गई कि भाई साहब मतलब गांधी जी तो मतलब भगवान की तरह लग गई इसको। तो इतने अच्छे लोग थे, गा-, अत-, इतने अच्छे व्यक्ति थे। इंडियन ओपिनियन अखबार निकालने का विचार किसका था? तो ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करेंगे, गांधी जी करेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ध्यान दो, ये जो पत्र, अ, पत्रिका कलो या इंडियन ओपिनियन जो अखबार है इसको निकालने का जो ये था वो श्री मदन जीत का था। किसका था? श्री मदन जीत का था। इंडियन ओपिनियन अखबार कब निकला था? तो सभी हाँ ये अब नया आया है इंडियन ओपिनियन। दोस्तों फिनिक्स आश्रम की स्थापना जो थी ना वो इसी के लिए की गई थी। यहीं पर फिर प्रेस की इन्होंने वो जो आती है ना छपाई मशीन है वो इन्होंने ये फिनिक्स का जो आश्रम था यहीं पर स्थापित की और फिर यहीं पर ये यहीं से ये पत्रिका निकालने लगे। कौन सी? Indian opinion. तो गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन पत्रिका कब निकाली थी? 1904। नवजीवन और एक यंग इंडिया पत्रिका कब निकाली थी? 1919 में, ठीक है। तो तीन पत्रिकाएं। हरिजन पत्रिका कब निकाली थी? अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ तैंतीस में, ठीक है। तो 1933 में तो हरिजन पत्रिका, उसके बाद 1904 में इस ये इंडियन ओपिनियन, यंग इंडिया 1919 और एक और थी नवजीवन, वो भी आ, कब निकाली थी? 1919 में, ठीक है। तो चारों याद कर लेना। इंडियन ओपिनियन अखबार के संपादक कौन थे? क्या कहेंगे स्टूडेंट? गांधी जी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखो मनसुख लाल नाजर कौन थे? इंडियन ओपिनियन अखबार के संपादक मनसुख लाल नाजर थे और मदन जीत को ये विचार आया था कि इसकी स्थापना करनी चाहिए। प्रारंभ में इंडियन ओपिनियन किन किन लैंग्वेज में निकलता था? हमने आपको पता है जो है ऐसा प्रश्न पड़ा था कि जो इंडियन ओपिनियन है ना वो कौन कौन सी भाषाओं में निकलती थी, है ना। तो यहाँ पर एक और क्लियरिटी आपके आ जाएंगी। तो चार जो लैंग्वेज थी उनमें यह निकलती थी। एक तो तीनों तीन तो अपने इंडिया के ले लो, हिंदी, गुजराती और तमिल, और एक थी अंग्रेजी। अब दोस्तों इनमें से ना दो लैंग्वेज को इन्होंने बंद करना पड़ा था इनको। कौन कौन सी थी? कुछ समय के बाद इंडियन ओपिनियन को केवल दो भाषाओं में ही निकाला जाता था। तो वो कौन कौन सी भाषाएं थी? एक तो थी गुजराती और एक थी अंग्रेजी।
यानी कि कौन कौन सी भाषाएं बंद कर दी थी? तमिल और हिंदी। तमिल और हिंदी जो भाषाएं थी उस समय इन दोनों भाषाओं में निकालना बंद कर दिया, केवल गुजराती और अंग्रेजी में ही निकालते थे, ठीक है। लेकिन स्टार्टिंग चारों भाषाओं से हुई थी। गांधी जी को इंडियन ओपिनियन में कितने सालों तक अपनी सेवाएं इन्होंने दी थी? दस साल तक, यानी कि उन्नीस सौ, और इसको तो कोई भी स्टूडेंट बता सकता है भाई 1904 में इसकी स्थापना हुई थी, यहाँ से निकालना शुरू किया था। 1914 में गांधी जी वहाँ से रवाना हो गए थे, तो कितने साल हो गए? दस साल हो गए, है ना। फिर ये तो वहीं छपती थी, यहाँ तो छपती नहीं थी, है ना। तो आराम से बता देना दस साल इन्होंने सेवा दी थी इसको। दादा अब्दुल्ला गांधी जी को क्या कहकर पुकारते थे? भाई। क्या कहकर पुकारते थे? भाई। अगला प्रश्न देखिए, और दादा अब्दुल्ला कौन है? इन्हीं का तो केस गांधी जी ने लड़ा था। दक्षिण अफ्रीका में कुली लोकेशन कहाँ पर थी? जोहान्सबर्ग में। कहाँ पर थी दोस्तों? जोहान्सबर्ग में कुली लोकेशन थी। अगला प्रश्न देखिए, जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में थे उस समय जोहान्सबर्ग में प्लेग की बीमारी फैल गई थी, तो उसका मुख्य कारण क्या था? तो राइट आंसर सोने की खाने वहाँ पर निकलती थी, तो वहीं से कुछ हुआ होगा, तो आप तो ये याद करो सोने की खाने थी। डॉक्टर विलियम गोडफ्रे कौन थे? जोहान्सबर्ग के एक डॉक्टर थे। सत्य के साथ मेरे प्रयोग में लेजारेंटो शब्द का क्या मतलब है? लेजारेंटो शब्द का मतलब है दोस्तों संक्रामक लोगों के लिए बीमारों का अस्पताल, यानी कि जहाँ पर बीमारी, जो भी इससे बीमार हुए थे, संक्रामक रोग रोगी थे मतलब, उनके लिए एक नया ही अस्पताल बनाया गया। मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी बिल्डिंग बना दी गई वो, ऐसे अपन आजकल जानवरों के लिए होता है ना, वैसे ही एक बनाया, फिर इनको वहाँ पर रखा जाता था। भाई सुविधा के अनुसार वैसे ही बनाया गया होगा उस समय। जोहान्सबर्ग से लेजरेंटो, समझ गए ना लेजरेंटो क्या है, और ना एक तरीके से हॉस्पिटल ही कहो आप तो, हॉस्पिटल था जहाँ पर संक्रमित जो भी लोग थे उनको ही रखा जाता था सिर्फ, ताकि ये औरों को ना फैले। ये गांव से कस्बे से बहुत दूर बनाया गया था। तो जो लेजरेंटो था, लेजारेंटो था, ये इसकी दूरी कितनी थी जोहान्सबर्ग से, जैसा कि अभी हम बात कर रहे थे दूर बनाया जाता था, तो सात मील है ना, ताकि हाँ तो सात मील ये बनाया गया था, सात मील दूर था ये जोहान्सबर्ग से। महामारी के समय इंडियन ओपिनियन का कार्यभार किसने संभाला था? वेस्ट ने। किसने संभाला था दोस्तों? वेस्ट ने संभाला था। गांधी जी वेस्ट से कहाँ पर मिले थे? निर्मिसाहारी भोजन गृह में, जहाँ पर दोस्तों यानी कि वेजिटेरियन एक कैफे मतलब जो भी है भोजन गृह को क्या बोलते हैं, वहाँ पर मिले थे ये। मैं क्रिकेट का उप संपादक हूँ, नोट क्रिकेट, क्रिकेट का मैं उप संपादक हूँ। महामारी विषयक आपका पत्र पढ़ने के बाद आपसे मिलने की बड़ी इच्छा हुई, आज मुझे ये अवसर मिला है। बताओ ये शब्द किसने कहे? अब बताओ, अगर आप बिना पढ़े इनके आंसर कैसे दे दोगे? नहीं दोगे ना। तो याद रखो मिस्टर पोलक ने ये कहा था, क्या कहा था कि मैं क्रिकेट का उप संपादक हूँ। क्रिकेट एक पत्रिका थी I think उस समय, हाँ बिल्कुल सही है। तो ये उसके उप संपादक थे, तो उसी में इन्होंने महामारी विषयक इनका पत्र पढ़ा गांधी जी का, तो ये इनसे मिलना चाहते थे, तो उन्हीं के रिगार्डिंग ये बात कर रहे हैं। तो कौन थे वो भाई साहब? मिस्टर पोलक। और फिर ये इनसे जुड़ गए थे और काफ़ी लंबे समय तक ये गांधी जी के साथ में थे। तो बताओ मिस्टर जो पोलक थे ये गांधी जी से कहाँ पर मिले थे? तो ये भी भाई साहब इनको भोजन गृह में ही मिले थे। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी को नटाल जाते समय अनटू this last किताब किसने दी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो मैंने कहा था ना कि मिस्टर पोलक की भूमिका गांधी जी के जीवन में बहुत है, और आपको पता है स्टार्टिंग से ही हम इस किताब को पढ़ते आ रहे हैं, unto this last, unto this last. तो ये जो किताब है ना, ये पोलक ने ही दी थी गांधी जी को कि आप अच्छे विचार वाले हैं, तो ऐसा करिए आप इस किताब को भी पढ़िए, आपको बहुत ज्ञान मिलेगा। और ये किताब किसकी है देखते हैं किन किन बच्चों को अब ये याद है मतलब, तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि अनटू this last किताब किसकी है। लगभग हर वीडियो में, हर वीडियो में, हर क्लास में हम इसको कवर करते हैं, तो आप सभी बता सकते हो ये किसकी पुस्तक है, unto this last mister Pollock ने ये दी थी। जो मनुष्य हम में सोई हुई उत्तम भावनाओं को जगा दे या जागृत करने की शक्ति रखता है, तो गांधी जी ने उसे क्या माना है? उसे कवि माना है। तो कवि की परिभाषा गांधी जी ने क्या दी है कि जो मनुष्य हम में उत्तम भावनाओं को जागृत करने की शक्ति पैदा कर दे वही क्या है, कवि हैं। आगे देखिए, ये इनकी जो किताब है उसमें सर्वोदय के तीन सिद्धांत बताए गए हैं, तो तीनों आपको याद रख सक, याद रखने हैं। वहाँ पर आएगा कि बताइए इनमें से सर्वोदय के कौन कौन से सिद्धांत गांधी जी ने नहीं बताए हैं, तो याद रखना तीनों को। पहला इन्होंने सिद्धांत दिया कि सबकी भलाई में ही हमारी भलाई है, पहला सिद्धांत हो गया, याद रह जाएगा ना, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। दूसरा है कि वकील और नाई दोनों के ही काम की कीमत एक सी होनी चाहिए, क्योंकि आजीविका का अधिकार सबको एक समान है। तो वकील नाई याद कर लो आप तो ना, तो एक तो सबकी भलाई में हमारी भलाई है और वकील नाई, और तीसरा इन्होंने सिद्धांत दिया सादा मेहनत मजदूरी का किसान का जीवन ही सच्चा जीवन है। तो ये किसान, वकील, नाई और सबकी भलाई में हमारी भलाई है, ये तीन सिद्धांत इन्होंने दिए थे। वैसे हार्ड नहीं है ज़्यादा, एक दो बार जब आप रिवीजन करोगे तो आराम से हो जाएगा, बाकी टेस्ट में तो आपको जो है परफेक्ट बन ही जाओगे। गांधी जी पर सर्वोदय का जो प्रभाव पड़ा था वो उन्होंने किसे सुनाया था? तो वेस्ट को सुनाया था। ये वेस्ट कौन था? अभी हमने पढ़ा था कि जब महामारी फैली थी उस समय ये वेस्ट ही था जिसने जो फिनिक्स आश्रम था या जो वो यहाँ से वो निकलती थी या इंडियन ओपिनियन, वो उसका कार्यभार इन्होंने संभाला था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी ने किसके प्रभाव में फिनिक्स आश्रम की स्थापना का विचार किया था? सर्वोदय। तो दोस्तों ये सर्वोदय, सर्वोदय क्या था? सर्वोदय दोस्तों अनटू this last जो किताब थी उसी को इन्होंने रूपांतरित, क्या बोलते हैं, ट्रांसलेट करके सर्वोदय नाम से लिखा था, है ना। तो उसी का विचार इन पर गहरा प्रभाव पड़ा और फिर इन्होंने फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी। डरबन से फिनिक्स की दूरी कितनी थी? तेरह मील। ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं, ये उन्हीं की जो बुक है उनमें से निकाल कर लाए हैं। फिनिक्स आश्रम में कौन सी पत्रिका की छपाई होती थी? अभी हम पढ़ ही चुके हैं, इंडियन ओपिनियन की। अब तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि हमको याद होगा या नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, इंडियन ओपिनियन की छपाई फिनिक्स आश्रम के पहले कहाँ पर होती थी? तो मर्क्यूरी प्रेस में। लेकिन यहाँ पर इनको दिक्कत हो गई, कुछ ज़्यादा पैसे वगैरह लेने लग गए होंगे, तो फिर इन्होंने सोचा कि नहीं अब हम अपना यहीं पर स्थापित करेंगे। तो पहले ये मर्क्यूरी प्रेस में छपती थी इंडियन ओपिनियन, उसके बाद में ये फिनिक्स आश्रम में छपने लगी। जब गांधी जी के पुत्र रामदास का हाथ टूट गया था तो उनकी आयु कितनी थी? आठ साल। और इसको पूछा जाता है कि बताओ आ, कौन से बेटे का हाथ टूट गया था, तो याद रखना रामदास का। और आपको ऐसे याद करवाया था कि भाई जो अच्छे व्यक्ति होते हैं उन्हीं के साथ बुरा होता है, तो राम अच्छे व्यक्ति थे तो इन्हीं का जो है हाथ टूट गया, तो इनकी उम्र आठ साल थी, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, अब मिलेंगे कल, तब तक आप ऐप वगैरह को इंस्टॉल करें, टेस्टों को ज्वाइन करें और जो अट्ठारह सौ से भी ज़्यादा प्रश्नों की eBook है उसको इंस्टॉल करें, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें, टाइम बहुत ही कम है अपने पास। और किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो इस एग्ज़ाम से रिलेटेड तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। एक बात याद रखना, सिर्फ व्हाट्सअप भी करना है, कॉल नहीं करनी, ठीक है। बाकी मिलेंगे कल, तब तक आप अच्छे से टेस्ट दें और अपनी तैयारी को अच्छे से जारी रखें, ठीक है। तो thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।